आज मैं आपको इस सेशन में दिल्ली सल्तनत के खिलजी वंश के बारे में बताऊंगी। खिलजी वंश दिल्ली सल्तनत का दूसरा वंश है। इसके संस्थापक जलालुद्दीन खिलजी थे। खिलजियों का दिल्ली सल्तनत की राजगद्दी पर अधिकार एक राजवंशीय परिवर्तन से कहीं अधिक महत्वपूर्ण घटना थी। खिलजी वंश की स्थापना खिलजी क्रांति के नाम से प्रसिद्ध है। खिलजी वंश के काल में तुर्की लोगों की जातीय तानाशाही समाप्त हो गई। खिलजी मुख्यतः सर्वहारा वर्ग के व्यक्ति थे। जलालुद्दीन फ़िरोज़ खिलजी ने 1290 से छियानवे ईस्वी तक शासन किया था। खिलजी वंश के सुल्तान भी तुर्क थे। जलालुद्दीन ने तत्कालीन शासक केकुबाद एवं केमुर्स की हत्या कर 1290 ईस्वी में किलखुरी में स्वयं को सुल्तान घोषित किया। जलालुद्दीन फ़िरोज़ खिलजी ने 70 वर्ष की उम्र में 13 जून 1290 ईस्वी को दिल्ली की राजगद्दी ग्रहण की। जलालुद्दीन 13 जून 1290 ईस्वी को जलालुद्दीन फ़िरोज़ खिलजी के उपाधि के साथ सिंहासन पर बैठा। जलालुद्दीन का राज्याभिषेक केकुबाद द्वारा बनवाए गए किलखोरी के महल में हुआ। इसने अपनी राजधानी किलखुरी को ही बनाया। जलालुद्दीन का राज्याभिषेक मध्यकालीन भारत के राजनीतिक एवं सांस्कृतिक इतिहास में एक क्रांति का प्रतीक था। जलालुद्दीन के दरबार में अमीर खुसरो तथा हसन देहलवी जैसे प्रख्यात कवि मौजूद थे। अमीर खुसरो का मूल नाम मुहम्मद हसन था। उसका जन्म पटियाली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बदायूं में बारह सौ तिरपन ईस्वी में हुआ था। खुसरो प्रसिद्ध सूफी संत शेख निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। वह बलबन से लेकर मोहम्मद तुगलक तक दिल्ली सुल्तानों के दरबार में रहे। इन्हें तूतिए हिंद अर्थात भारत का तोता के नाम से भी जाना जाता है। सितार एवं तबले के आविष्कार का श्रेय अमीर खुसरो को ही दिया जाता है। अंततः बारह सौ छियानवे ईस्वी में जलालुद्दीन का भतीजा एवं दामाद Alauddin khilji ने क्रामनिकपुर, जो कि इलाहाबाद में है, वहां पे उनकी हत्या कर दी। इसके बाद 22 अक्टूबर बारह सौ छियानवे ईस्वी को अलाउद्दीन दिल्ली का सुल्तान बना। अलाउद्दीन के बचपन का नाम अली तथा गुरसास्प था। Alauddin khilji ने सेना को नगद वेतन देना प्रारंभ किया एवं अस्थायी सेना की नींव रखी। दिल्ली के शासकों में अलाउद्दीन खिलजी के पास सबसे विशाल अस्थायी सेना थी। अलाउद्दीन ने भू राजस्व की दर को बढ़ाकर उपज का वन बाय टू भाग कर दिया, अर्थात भूमि से जितना भी धन उपज होता था उसका वन बाय टू भाग उन्हें सुल्तान को कर के रूप में देना पड़ता था तथा लूट के धन में सुल्तान ने अपना हिस्सा वन बाय फोर भाग के स्थान पर थ्री बाय फोर भाग कर दिया। अलाउद्दीन ने स्वयं को मानिकपुर में ही सुल्तान घोषित कर दिया था, किंतु उसने अपना राज्याभिषेक दिल्ली में स्थित बलबन के लाल महल में करवाया। अलाउद्दीन के समकालीन अमीर खुसरो ने उसे एक भाग्यवादी व्यक्ति कहा है। इसने व्यापारियों में बेईमानी रोकने के लिए कम तौलने वाले व्यक्ति के शरीर से मांस काट लेने का आदेश दिया तथा इसने अपने शासनकाल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली को लागू किया। बाजार नियंत्रण करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बनाए गए नवीन पद। फर्स्ट पद है दीवाने रियासत। यह व्यापारियों पर नियंत्रण रखता था तथा बाजार नियंत्रण की पूरी व्यवस्था का संचालन करता था। सेकेंड पद है बाजारे मंडी। प्रत्येक बाजार में बाजार का एक अधिरक्षक था जो बाजार की कुरीतियों से रक्षा करता था। थर्ड पद है बरीद।
बरीद बाजार के अंदर घूमकर बाजार का निरीक्षण करता था। तथा फोर्थ पद है मुनहियान व गुप्तचर, जो कि गुप्त सूचना प्राप्त करता था। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा लगाए जाने वाले दो नवीन कर, फर्स्ट है चराई कर, जो कि दुधारू पशुओं अर्थात जो दूध पीने वाले थे उन पर लगाया जाता था, और सेकेंड है गढ़ी कर, यह कर घरों एवं झोपड़ी पर लगाया जाता था। इस सेशन में बस इतना ही, इससे आगे का मैं आप लोगों को अगले सेशन में बताऊंगी। अगर आपको मेरा सेशन अच्छा लगा तो ऐसे ही और भी सेशन देखने के लिए मेरे चैनल Historical Story को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।